भाजपाला कत्तो पाठ्यक्रम में परिवर्तन केलं। विद्या भारती की तर्ज के ऊपर पाठ्य पुस्तकें लिखवाई गई, जिसमें maharana pratap और अकबर के बीच के युद्ध को धार्मिक युद्ध बता दिया, चाहे Hindu और मुसलमानों की लड़ाई।
नमस्कार, आप देख रहे हैं NATION MIRROR और मैं हूं आपके साथ सुमित कुमार सिंह। डोटासरा के maharana pratap और अकबर के बीच युद्ध को सत्ता संघर्ष बताने पर सियासत अब तेज हो गई है। दरअसल राजस्थान के पूर्व शिक्षा मंत्री और वर्तमान में congress के प्रदेश अध्यक्ष पर bjp ने बड़ा हमला किया है। पार्टी सांसदों, प्रदेश अध्यक्ष सहित कई नेता लगातार ट्विटर पर उनसे माफी मांगने की बात कह रहे हैं। आगे बढ़ने से पहले अगर आपने हमारे यूट्यूब चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो ज़रूर करें और साथ ही बेल बटन दबाना ना भूलें। और अगर आप हमारा ये वीडियो फेसबुक पे देख रहे हैं तो पेज को ज़रूर लाइक करें। आपका एक लाइक और फॉलो हमारे हौसले को लाखों गुना बढ़ा सकता है। अब आपको बताते हैं कि डोटासरा के बयान पर केंद्रीय मंत्री शेखावत ने क्या कहा। केंद्रीय मंत्री ने जहां तंज किया कि मुगल चले गए और अपने पीछे congress के एजेंट छोड़ गए, तो राजस्थान के पूर्व गृह मंत्री और वर्तमान में विधानसभा के प्रतिपक्ष के नेता gulab chand kataria ने congress नेता पर निशाना साधते हुए कहा, प्रताप का युद्ध सत्ता की लड़ाई नहीं बल्कि स्वाभिमान की लड़ाई थी। राज की अगर इच्छा होती तो जयपुर वाले मानसिंह की लाइन में प्रताप चले जाते, मगर प्रताप नहीं गए। दरअसल डोटासरा गुरुवार को नागौर जिले के दौरे पर थे। यहां पर उन्होंने दो दिवसीय जिला स्तरीय congress कार्यकर्ता परिसंघ शिविर में पहले दिन कार्यकर्ताओं को संबोधित करते हुए कहा, भाजपा ने अपने राज के दौरान विद्या भारती की तर्ज पर पाठ्यक्रम बनाए। उन्होंने maharana pratap और अकबर के बीच हुई लड़ाई को धार्मिक लड़ाई बताकर पाठ्यक्रम में शामिल करवा दिया, जबकि ये सिर्फ एक सत्ता की लड़ाई थी। bjp हर चीज में Hindu Muslim को धार्मिक चश्मे से देखती है। इस बयान के बाद क्या था, bjp नेता ट्विटर पर डोटासरा पर टूट पड़े। केंद्रीय मंत्री गजेंद्र सिंह शेखावत, bjp प्रदेश अध्यक्ष सतीश पूनिया, प्रतिपक्ष के नेता gulab chand kataria, उपनेता राजेंद्र राठौर सहित कई नेताओं ने धड़ाधड़ ट्वीट करते हुए उनसे माफी मांगने की मांग की। उपनेता प्रतिपक्ष राठौर ने डोटासरा को maharana pratap के प्रति आदतन कुंठित मानसिकता रखने वाला बता दिया। bjp के प्रदेश अध्यक्ष पूनिया ने कहा कि वोट बैंक की पॉलिटिक्स के चलते ऐसे बयान देना उनकी मजबूरी है, जबकि वहीं केंद्रीय मंत्री गजेंद्र सिंह शेखावत ने कटाक्ष के साथ डोटासरा को चेतावनी तक दे डाली। उन्होंने ट्विटर पर लिखा, मुगल चले गए लेकिन अपने पीछे congress एजेंट को छोड़कर गए, जो मातृभूमि के सम्मान की लड़ाई को सत्ता से जोड़ देते हैं।
Rajasthan Congress प्रदेश अध्यक्ष गोविंद सिंह डोटासरा किस आधार पर कह रहे हैं कि राजस्थान के माथे के तिलक महाराणा प्रताप ने अकबर से सत्ता के लिए युद्ध किया था। उन्होंने ट्वीट किया कि आप माफी मांगें, अगली बार हमारे महाराणा प्रताप का नाम सियासी जुबान पर ना लाएं, यही अच्छा होगा। महाराणा प्रताप और अकबर के युद्ध को लेकर छिड़े सियासी घमासान में पूर्व मुख्यमंत्री वसुंधरा राजे ने ट्वीट कर congress से माफी मांगने को कहा। उन्होंने ट्वीट करते हुए कहा कि महाराणा प्रताप व अकबर के बीच संघर्ष को सत्ता की लड़ाई बताकर congress ने मेवाड़ के स्वाभिमानी इतिहास को ललकारा तथा महाराणा प्रताप के आजीवन मातृभूमि की रक्षा का संकल्प जारी रखा। अकबर के साथ महाराणा प्रताप का युद्ध सत्ता संघर्ष नहीं बल्कि राष्ट्रीय सुरक्षा का संघर्ष था। उन्होंने मेवाड़ के स्वाभिमान के खातिर जंगलों में घास की रोटियां खाई। ऐसे पराक्रमी योद्धा के अपमान पर congress को सार्वजनिक रूप से जनता से माफी मांगनी चाहिए। वहीं नेता प्रतिपक्ष कटारिया ने कहा कि दुर्भाग्य से इन लोगों को प्रताप दिखते ही अकबर दिख जाता है, इसलिए इन लोगों को इतने साल तक यही खेती कमाकर राज किया। बाकी भारत में आप किसी से भी पूछोगे तो प्रताप और अकबर के बीच अगर तुलना होती है तो प्रताप का जीवन राष्ट्र के लिए स्वाभिमान और मूल्यों की लड़ाई के लिए रहा। अगर प्रताप को राज की इच्छा होती तो जयपुर वाले मानसिंह की लाइन में प्रताप चले जाते, मगर प्रताप नहीं गए। congress का चश्मा है कि इन्होंने हमेशा Muslim तुष्टिकरण का ही पालन किया है, इसलिए ये अपनी पार्टी के अस्तित्व खो रहे हैं, खुद का भी अस्तित्व खो रहे हैं। congress की जो दुर्दशा आज है वो उसका कारण यही है। हालांकि आपको बता दें कि भले ही gulab chand kataria डोटासरा के बयान की निंदा कर रहे हों, पर gulab chand kataria ने भी महाराणा प्रताप पर इससे पहले विवादित बयान दिया था। उपचुनाव के दौरान उन्होंने भरे मंच पर महाराणा प्रताप को लेकर विवादित बयान दिया था। इसको लेकर मेवाड़ में काफी विरोध हुआ था, जिसके बाद नेता प्रतिपक्ष को माफी मांगनी पड़ी थी। इसके बाद राजस्थान के bjp प्रदेश अध्यक्ष सतीश पूनिया ने ट्वीट कर कहा कि महाराणा प्रताप का अकबर के साथ युद्ध सत्ता संघर्ष नहीं बल्कि राष्ट्रवाद की लड़ाई थी। डोटासरा जी, आप भी इस मामले पर विवादित बयान दे चुके हैं। आखिर congress पार्टी को Muslim वोटों को खोने का डर इतना क्यों है? वहीं उपनेता राजेंद्र राठौर ने ट्वीट कर कहा कि गोविंद सिंह डोटासरा जी, महाराणा प्रताप और अकबर की लड़ाई संप्रभुता, स्वतंत्रता और स्वाभिमान की लड़ाई थी। भारतीय संविधान के आदर्श है, ना कि सत्ता की लड़ाई थी। राजस्थान की आन बान और शान के प्रतीक महाराणा प्रताप के खिलाफ बार बार कुंठित मानसिकता का परिचय देना आपकी आदत हो चुकी है। हालांकि आपको बता दें कि ये कोई पहली बार नहीं है जब राजस्थान के पूर्व मंत्री ने महाराणा प्रताप और अकबर को लेकर विवादित बयान दिया था, बल्कि इससे पहले कई बार ऐसे बयान वो देते आए हैं। शपथ के बाद उन्होंने दोनों के महान होने पर बोला था कि यह तो एक्सपर्ट तय करेंगे कि महान कौन है। हालांकि बाद में उन्होंने अपने इस बयान पर सफाई भी दी थी। आखिर क्यों बार बार अरविंद सिंह डोटासरा राजस्थान में महाराणा प्रताप को लेकर ऐसे बयान देते आए हैं? आज के लिए बस इतना ही। आगे की खबरों के लिए जुड़े रहें हमारे साथ और देखते रहिए NATION MIRROR. धन्यवाद।